यान वापी सर्वे को लेकर अभी की बहुत बड़ी खबर आ रही है अभी सर्वे रोका गया मुस्लिम पक्ष के ना पहुचने के कारण रुका हुआ है सर्वे हाला कि जो हिंदू पक्ष है वादी पक्ष है उसकी महिलाए भी अंदर जाती हुई नजराई थी लेकिन क्योंकि अभी तक मुस्लिम पक्ष नहीं पहुचा है इस वजह से सर्वे का काम रोका गया है दोनों पक्ष की मौझूदगी में ये सर्वे का काम होगा जैसा इससे पहले भी देखा गया प्रीति श्रिवास्ता विस्वाक्ष हमारे साथ जुड़े हुई है प्रीति मुस्लिम पक्ष नहीं पहुचा है क्या बजह सामने आ रही है क्या information अब क्या कहेंगे सर्वे होना चाहिए चाहे हो हमारे पक्ष नहीं हमें जान रही है वो यहां पर पहुंची है और बिल्कुल मैं आपको बताओं कि जो वाती थी वह अंदर गई है और इस समय की जो सबसे पहुंचा है उसके बिना क्या सर्वे करवाया जा सकता है या नहीं करवाया जा सकता है इसको लेकर जो राज सरकार के और जो केंडर सरकार के जो लीगल एडवाइजर है वो यहां पर मौजूद है और वो एडवाइज यहां पर ली चारी है कि अब ऐसी स्थिती में क्या किया हैं क्या उनकी तरफ से दलीले दी जारी है क्या आपने संपर करने की कोशिश की और तस्वीरे दिखाते रहे हैं कि गहमा गहमे किस तरह की बहौल कैसा सुरक्षा के सब लोग पहुँच चुके थे और यहां पर जो मुसलिम पक्ष है वो अभी तक नहीं पहुँचा था जिसके कारण सर्वे जो है उसको कुछ समय के लिए यहां पर रोग दिया गया है कि जब हमारे मुसलिम पक्ष के लोगों से जब बात चीत हुई फोन पे तो उन्हों ने कहा कि हमको यह जो सर्वे के पास आएंगे हरी शंकर जैन जी जो के हिंदू पक्ष के पक्षकार हैं वो इस वक्त खुद हमारे साथ जुड़े हुए हैं हरी शंकर जी खबर यह सामने पहुचते हैं तो कि बाइकार करें जाए ना जाए नहीं प्रकिया किसी बाइकार को ही रुकती हैं तो पार्लामें तो नहीं है जो आपने बाइकार करके बाहर आ लिया है में सर लीकल एडवाइस ली जा रही है हरी शंकर जी लीकल एडवाइस ली जा रही है कि क्या उनकी एफसेंस में सर्वे का काम चलेगा क्योंकि फिलहाल फौरी तोर पर सर्वे की काम को रोका गया है और लीकल एडवाइस ली जा रही है कि आगे क्या किया जा सकता है क्या इ कोज का दिया गया युजर कोज के लिशक्ट की तरह इसे तक दोनों पार रहना बहुत जरूरी है उसी में ही सर्वे होगा या फिर अगर कोई अपक्ष नहीं पहुंचता है तो फिर सर्वे का काम आगे बढ़ाया जा सकता है उसका कोई आगे इंप्लिकेशन्स या फिर घलत परणाम नहीं होंगे लेखे अज़ा है कि कोई किसी पज़ को रहने के लिए अच्छा परणाद के लिए नहीं होगा बिल्कुल बतलब अगर मुस्लिम पक्ष नहीं आता है तो भी सर्वे का काम चलता रहेगा हाला कि लीगल एडवाइस लीजा रही है और फिलाल सर्वे के काम को रोका जरूर गया है लेकिन कुछी देर में दुबारा सर्वे का काम शुरू होने की आशंका और उभी दोनों है बहुत शुक्रिया हरिशंकर जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये तमाम अपडेट्स हम तक पहुँचाने के लिए